ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। हवन के समय हम Swaha क्यों बोलते हैं और कौन सी उंगली का इस्तेमाल हमें हवन करते समय नहीं करना चाहिए, इसी की बात आज इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं। कैसे दोषों से आप बच सकते हैं और Swaha की कहानी के पीछे क्या कारण है, इसकी बात करेंगे। जैसे हम कोई भी मंत्र बोलते हैं तो उसके बाद Swaha क्यों बोलते हैं, इसकी बात इस वीडियो में हम लोग करेंगे। बहुत ही ध्यान से सुनिएगा और बहुत ही श्रद्धा के साथ सुनने की कोशिश करिएगा। चलिए थोड़ी सबसे पहले कहानी बता देते हैं Swaha की, जिससे आपको पता चल जाए कि हम हवन करते समय Swaha क्यों बोलते हैं। देखिए, सबसे पहले यहाँ पर एक पौराणिक कथा है। इसके अनुसार, पौराणिक कथाओं के अनुसार Swaha दक्ष प्रजापति की पुत्री थी। दक्ष प्रजापति कौन है? ये भगवान श्री अग्निदेव के ससुर हुआ करते थे। इनका विवाह अग्निदेव के साथ किया था। किसका विवाह? Swaha का विवाह अग्निदेव के साथ किया गया था। अग्निदेव अपनी पत्नी Swaha के माध्यम से ही हविष्य ग्रहण करते हैं। अगर आप कोई भी चीज़ हवन सामग्री के रूप में हवन कुंड में डालते हैं और Swaha नहीं बोलते हैं तो वो आपका स्वीकार नहीं किया जाएगा, ठीक है। तथा इनके माध्यम से ही हविष्य आवाहन किए गए देवता को प्राप्त होता है। आप चाहे अग्नि देवता या फिर किसी देवता का ध्यान रख करके अगर हवन करते हैं और Swaha नहीं बोलते हैं तो आपका वो प्रसाद ग्रहण नहीं किया जाएगा, ठीक है। थोड़ी सी एक और बात आपको बता दें, वहीं दूसरी पौराणिक कथा के मुताबिक अग्निदेव की पत्नी Swaha के पावक, पवमान, शुचि नामक तीन पुत्र हुए थे। और क्या कहानी है कि Swaha की उत्पत्ति से एक अन्य रोचक कहानी जुड़ी हुई है। वो कहानी कौन सी है? उसके अनुसार Swaha प्रकृति की ही एक कला थी जिसका विवाह अग्नि देवता के साथ हुआ था, वो भी देवताओं के आग्रह करने पर। भगवान श्री कृष्ण, अब यहाँ पर आपको समझने वाली बात है और बहुत ही ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा। भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं Swaha को यह वरदान दिया था कि केवल उसी के माध्यम से, एक बार और पढ़ता हूं, भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं Swaha को यह वरदान दिया था कि केवल उसी के माध्यम से देवता हविष्य को ग्रहण कर पाएंगे। यज्ञीय प्रयोजन यानी कि जहां पर भी यज्ञ जैसा कोई भी आयोजन होता है वो तभी पूरा होता है जबकि आवाहन किए गए देवता को उनका पसंदीदा भोग पहुंचा दिया जाए और वो पसंदीदा भोग बिना Swaha के उस देवता तक नहीं पहुंचता। इसीलिए हम हवन करते समय अंत में Swaha जरूर बोलते हैं ताकि जिस भी देवता का आवाहन हम कर रहे हैं उन तक ये भोज्य पदार्थ, ये हवन पहुंच जाए, ठीक है। अब ये तो हमने बात कर ली कि Swaha हम क्यों बोलते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कौन सी उंगली का हमको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। देखिए, कई उंगलियां यहाँ पर हैं आपके सामने, यहाँ पर तर्जनी है, मध्यमा है, अनामिका है, कनिष्ठा है, अंगूठा है। अब देखिए यहाँ पर जो तर्जनी उंगली है ना, इस उंगली का काम सिर्फ दोष को ढूंढना होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, दोष को खोजने का काम तर्जनी उंगली का होता है। इसीलिए हवन सामग्री उठाते समय इस उंगली का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, ठीक है। दूसरा पॉइंट, दूसरा आप देखिए यहाँ पर जो छोटी उंगली है जिसको हम कनिष्ठा बोलते हैं, अगर हमें कोई भी, अगर समझ सकते हो कि प्राकृतिक कोई भी चीज़ हमारे शरीर में हमको फील होती है, चाहे टॉयलेट हो, बाथरूम जाना हो, तो हम इस उंगली का इस्तेमाल करके इशारों में समझाते हैं। इसीलिए इस उंगली का भी इस्तेमाल हम हवन सामग्री को उठाते समय नहीं करते हैं। केवल तीन उंगली का इस्तेमाल करते हैं, एक मध्यमा, अनामिका और अंगूठा। अब उठाते कैसे हैं, देखिए मैंने आपको एक दूसरे तरीके से समझाने की पूरी कोशिश की है। देखिए ये उंगली आपको इस्तेमाल में नहीं लेनी है और ये वाली जो उंगली है ये भी आपको इस्तेमाल में नहीं लेनी है, ठीक है। यहाँ पर आपके सामने ये दो उंगलियां दिख रही हैं, एक ये और एक ये, ठीक है। और ये जो तीसरी उंगली है अंगूठा, इसी का इस्तेमाल करना है, ठीक है। यहाँ पर देखो ये जो आपके सामने अनामिका है ना, सबसे शुभ उंगली यही मानी जाती है। किसी को तिलक लगाना हो, अंगूठी पहननी हो, ये जो उंगली है सबसे परम सिद्ध उंगली मानी जाती है, ठीक है। अब उठाना कैसे है, देखिए दूसरे इमेज में मैंने आपको सामने रखा है। देखिए किस तरीके से मैंने इसमें उंगलियों को कर रखा, और ये जो दूसरी उंगली मैंने आपको दिखा रखी है, देखिए इस उंगली का इस्तेमाल नहीं करना मैंने आपको बताया है, और इस उंगली का भी इस्तेमाल नहीं करना है। पकड़ना कैसे है हवन सामग्री को, देखिए अंगूठे का इस्तेमाल करना है और इन दोनों उंगलियों का इस्तेमाल करना है और यहाँ बीच में आपको हवन सामग्री को रखना है। उसके बाद आपको इसको हवन कुंड में डालना है हवन सामग्री को। ये सबसे सही तरीका होता है। इन दोनों उंगलियों को आप हवन में टच नहीं कराएंगे, छुआएंगे नहीं, जिससे आपको दोष ना लग सके, ठीक है। तो ये मैंने आप सभी को बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर बता दी। अग्नि की जो है स्वाहा क्यों बोलते हैं, हवन के समय कौन सी उंगली का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, सभी के बारे में बता दिया है मैंने आपको। आपको मुझे उम्मीद है कि सारी चीज़ें आपको पसंद आई होंगी। कहानी अगर आपको पसंद आई है तो एक बार कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि कैसी लगी कहानी आपको। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा अगर आप पहली बार मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मेरी आवाज़। और इस वीडियो को आप अपने शुभ चिंतक के साथ भी शेयर ज़रूर करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।